नमस्कार दोस्तों यदि आपकी राशी कुम राशी है और आप चाहते हैं कि आपके जीवन में सफलता हैं आपको आसानी से मिलें और आपके जीवन में कोई भी दुख ना रहे और दुरभाग गया आपसे दूर रहे तो उसके लिए जरूरी है कि भगवान गरेश की अराधना करें भगवान गरेश की अराधना करने के लिए आप सकती विनाय भगवान गरेश को ही घर लेकर आए और अपने घर पे इस तापिक कीजिए और उनकी रोज पूजा कीजिए अराधना कीजिए और उनके इस मंत्र का उच्छारण कीजिए मंत्र है ओम हीम करीम हीम इस मंत्र का उचा रहना आपको 108 बार करना है ताकि आपके जीवन में जो भी ऐस सफलताइं मिलती हैं वह जल्दी ही सफल में बदल जाएं यदि आप अपने केरियर को लेके जादा दुभीदा में हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप किस केरियर में जाएं तो उसकी लिए ज़रूरी है कि भगवान गरिश की अरादना करें ताकि आपको कोई ना कोई रास्ता मिले जिसकी वज़ा से आप उस लाइन में जाकर अपनी कारे को सफल बना सकें अक्सर देखा जाता है कि कुम्बराशी वाले काम को भरपूर तरीके से करते हैं और सही से करते हैं काम को मल लगा कर करते हैं और अपने घर पर सभी लोगों का ध्यान भी रखते हैं लेकिन इनका गुस्सा बहुत जाड़ा हानिका रखो सकता है इनके जीवन को लेकर और इनके केरियर को लेकर यदि आप चाहते हैं कि आपके केरियर में कोई परिशानी ना रहे तो कुम्पराशी वाले भगवान गनेश की आराधना करें और मेरे इस वीडियो को लाइक शेयर एंद सब्सक्राइब करना ना भूले हैं